हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra trading में। सेमेस्टर हम लोग जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में NMDC Limited होने वाला है। कल मैंने आपको जैसा कि बताया था कि बाजार में जो आपको देखने को मिलेगा कि सी सौ की तरह मूवमेंट हो रही है, किसी दिन मार्केट ऊपर रह रहा है, किसी दिन डाउन रह रहा है। तो दोस्तों ये चीज़ें तो देखिए चलने वाली हैं अभी काफ़ी लंबे टाइम के लिए, ठीक है। पर इसमें आपको बहुत सी कंपनियां देखने को मिल रही होंगी जो कि काफ़ी ज़्यादा हमको डाउनफॉल देखने को मिलेंगी, खरीदने के लिए मिलेंगी। अच्छी ज़्यादा दिन की फाइनेंशियल कंडीशन भी है। बस और बस मार्केट की मार या गवर्नमेंट के कुछ एक्सपोर्ट ड्यूटी इम्पोज करने की वजह से वो सब कंपनियां इस टाइम पे टेम्पररली डाउन परफॉर्म कर रही हैं। तो इन चीज़ों को लॉन्ग व्यू को हिसाब से ध्यान में रखते हुए आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए जा सकते हैं। जैसा कि दोस्तों कल मैंने आप लोगों को बताया था सेंसेक्स स्पाइक के बारे में कि मतलब हज़ार से ज़्यादा की मूवमेंट दिखाया था, उसी तरीके से निफ्टी फिफ्टी भी अच्छा मूवमेंट दिखाया था। तो फिर मैंने आपको चार कारण बताए थे। इस पे मैं सोच रहा था कि मेरे को पता था वैसे कि कम व्यू आएगा क्योंकि इसमें मैंने किसी पर्टिकुलर स्टॉक पे नहीं बता रखा, ज़्यादातर मेरी वीडियो इसी प्रकार से है। पर मैं आप लोगों को दोस्तों यही रिकमेंड करूंगा कि थोड़ा इस तरीके से भी चीज़ें जो एक्सप्लेन की जाती हैं उनको भी समझने की कोशिश करिए। वो पर्टिकुलरली एक शेयर के लिए नहीं है, अल्टीमेटली बहुत सारे सेक्टर के लिए है और बहुत सारे स्टॉक के लिए है। तो जो ऐसी वीडियोस होती हैं जिसमें मैं पर्टिकुलरली आपको बाजार के बारे में बताता हूँ, वो ज़्यादा इंफॉर्मेशन से भरी हुई है बजाय एक पर्टिकुलर शेयर को लेके, ठीक है दोस्तों। तो उसमें ज़्यादा आपको नॉलेज मिलेगी, इस वजह से इन कंपनियों मतलब जब इस तरीके से वीडियो हो तो उस पर भी अपना रिस्पॉन्स दिखाइए। आप लोग ऐसी वीडियोस पे कम रिस्पॉन्स करते हैं। चलिए ये एक बात हो गई। बाकी आप दोस्तों जैसे कि टेलीग्राम पे लगातार मेंबर्स बढ़ते जा रहे हैं, उन सभी जो नए मेंबर्स हैं उनका सभी का स्वागत है आप लोगों का वीआईपी मेंबरशिप लेने के लिए। और अभी आप जो एक्स्ट्रा लेना चाहते हैं वो टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे दो चैनल हैं, जो sharemarket वाला है वहाँ पे आप लोगों को दोस्तों मेंबरशिप मिल जाती है, 150 पे करेंगे। पहले आप फ्री में ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पे न्यूज़ रिलेटेड चीज़ें अपलोड होती हैं और वहाँ से आपको काफ़ी सारा कंपनी का डिविडेंड अनाउंसमेंट जो भी आता है सारी चीज़ों की डिटेल वहाँ पे मिलती रहती है। तो वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, आपको फ्री में इन्फॉर्मेशन मिलने लगेगी। और अगर आप चाहें तो आप अगर इच्छुक हैं तो आप 150 पे करके 30 डेज़ के लिए आप अपने किसी भी पर्टिकुलर शेयर कंपनी जिसके बारे में आपको जानना है उसके बारे में भी जान सकते हैं। सेम चीज़ आप यहाँ पे भी हमको सपोर्ट दिखा के पूछ सकते हैं ज्वाइन करने के साथ ही कम्युनिटी पोस्ट में या कमेंट बॉक्स में। फटाफट समझते हैं दोस्तों NMDC Limited पे क्या दिक्कत आ रही है, कहाँ पे कब खरीदना चाहिए। तो जैसा दोस्तों अब तो थ्री वीक से ऊपर हो गया है, गवर्नमेंट ने इम्पोज किया था इन सभी पे एक्सपोर्ट ड्यूटी, जिसकी वजह से जितने भी मेटल स्टॉक थे सब इफेक्टेड हुए थे। तो ये कंपनी मेटल में भी है और मिनरल्स में भी है, तो इसको भी इफेक्ट पड़ा। और लगातार इसमें हमको देखने को मिलेगा दोस्तों कि ऑलमोस्ट वन ट्वेंटी वन ट्वेंटी कर रहा हूँ, वन फोर्टी फाइव से लगातार गिरते हुए अभी 102 पे आ रखा है। और ये दोस्तों कोविड के पहले लॉकडाउन में जो कि बहुत बड़ी गिरावट थी, उस गिरावट से भी अभी नीचे trade कर रहा है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों इस टाइम पे इसकी कंडीशन क्या हो रखी है। बाकी अगर ईयरली वाइज अगर हम लोग कंपेयर करें तो आपको इसको 52 वीक लो जो है वो करंट अराउंड ट्रेडिंग प्राइस देखने को मिल जाएगा। आज ही 102 गया था लो और आज का ही मतलब अपने लो पे trade कर रहा है ये कंपनी। इसकी बुक वैल्यू भी देखें दोस्तों तो एक सौ उन्नीस रुपए है, मतलब इस शेयर को पे करने के लिए लोग एक सौ उन्नीस रुपए देने के लिए तैयार हैं, बट स्टिल आपको ये शेयर जो है काफ़ी नीचे मिलता है। पर आप इसकी फेस वैल्यू भी देख सकते हैं कि वन की है, तो एक सौ तीन रुपये और इसमें ऐसे अगर हम लोग टेन कर लें तो इसका प्राइस मतलब अभी भी काफ़ी ऊपर ही दिखता है अपनी बुक वैल्यू से। पर ये भी चीज़ आ जाती है दोस्तों, तो अगर अभी इसकी करंट बुक वैल्यू से देखें तो हमको नीचे देखने को मिल जाता है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 29.1% का रहता है, जो कि बहुत शानदार है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयज भी बहुत बेहतरीन दिया है परसेंटेज। ऑल टाइम हाई की बात करें दोस्तों तो पाँच सौ बहत्तर रुपये, प्रोमोटर्स की होल्डिंग भी साठ परसेंट से ऊपर है। बारह महीने में कंपनी ने कमाल का परफॉर्म किया है, मतलब 68% से ज़्यादा इसका सेल ग्रोथ हुआ है बारह महीने में, पचास परसेंट प्रॉफिट ग्रोथ भी बढ़ा है। रिटर्न ऑन एसेट भी कंपनी को बहुत अच्छे तरीके से मिल रहा है 21.1% का। quarter वाइज इसके रिजल्ट quarter थ्री से थोड़े वीक आए थे quarter फोर के, तो ये एक थोड़ा चिंता वाली बात थी और जिसकी वजह से हम लोगों को, क्योंकि दोस्तों एक तो यूक्रेन रसिया का चल रहा है, उसका भी कोई हल नहीं निकल रहा है, और ऊपर से कहीं ना कहीं पे किसी ना किसी चीज से दिक्कत रही रही है। क्योंकि देखिए दोस्तों क्रूड ऑयल मेन रूप से एक्सपोर्ट करता था रसिया, और तो उसकी वजह से क्या हुआ कि वो जब इस तरीके से इफेक्ट करता है, जब क्योंकि ऑयल हर जगह पे यूज हो रहा है दोस्तों, वो चाहे कोई फील्ड हो, क्योंकि एक्सपोर्ट का मेन रूप से ऑयल पे ही आ जाता है। एक्सपोर्ट मतलब गाड़ियां उसी से चलती हैं, बहुत सारे इंजन उसी से चलते हैं, बहुत सारी खदानों में, हर जगह पे बहुत सारी मशीनों में, हर चीज़ में डीजल और यूज़ होता है, तो उसकी वजह से इफेक्ट तो पड़ेगा ही पड़ेगा। और अल्टीमेटली वो हर एक सेक्टर को इफेक्ट करता है जब ऑयल की कंपनियों को इफेक्ट होता है तो, क्योंकि दोस्तों हर जगह पे पेट्रोल डीजल का यूज़ है आज के टाइम पे। बिजली तो हम लोग बना ही रहे हैं, पर बहुत सारे अभी भी ऐसे जनरेटर हैं, इंजन हैं जो कि इसी पे ही चलते हैं, डीजल पे ही चलते हैं, तो वो सब चीज़ें आ जाती हैं। इलेक्ट्रिक का भी यूज़ होता है, पर एक्सपोर्ट फिर भी आ जाता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का, कि जिसमें यातायात ट्रांसपोर्ट करना पड़ता है, उन सभी में डिलीवरी करने में, उन सभी में आपको पता ही है डीजल पेट्रोल का यूज़ होता है। तो उन सब पे जब ग्लोबली इम्पैक्ट रहता है, नेगेटिव दिखता है, तो जाहिर सी बात है अपनी मार्केट भी उसी में अंदर आती है, तो हमको भी इफेक्ट होता है। पर जाहिर सी बात है बहुत बड़ा इफेक्ट हमको नहीं दिखने वाला है, क्योंकि डिस्काउंट पे हम लोग ले रहे हैं, ग्लोबल क्लू नेगेटिव आते जा रहे हैं, उसकी वजह से हमारी मार्केट के इफेक्ट पर, इफेक्ट पड़ रहा है।
प्रो कॉन्स की बात करें, कंपनी का बहुत बेहतरीन दिखता है, भले ही 11% से ज्यादा इसकी प्रमोटर्स की होल्डिंग्स डिक्रीज हुई है दोस्तों, बट स्टिल एक बड़ा नंबर रखती है, 60% छोटे नंबर नहीं होते हैं। और प्रोज में देखिए मतलब अच्छाइयाँ कंपनी की बहुत सारी है, मतलब ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री है, आपको बुक वैल्यू से नीचे देखने को मिलती है। इसका quarter फोर का जो रिजल्ट आया था वो तो इतना अच्छा नहीं था, पर quarter वन के जो अब आएंगे उसकी उम्मीद है कि अच्छे आएंगे। फाइव से फाइव ईयर की जो सेल ग्रोथ रही है, मतलब प्रॉफिट ग्रोथ रही है, वो भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है। Healthy dividend pay out company maintain कर रही है। इसके डेप्टर डेज इंप्रूव हुए हैं, पहले ज़्यादा थे अब थोड़े कम हुए हैं। तो इन चीज़ों से देख के लगता है कि कंपनी में तो कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी में तो अच्छा जगह पे चल रहा है, पर गिरावट लगातार बनी रह रही है क्योंकि दोस्तों जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं, क्योंकि उनको अपनी मार्केट बचानी है, जहां पे अपनी कंट्री में जहां पे इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं उनको दुरुस्त करना है, इस वजह से लगातार वो बाहर की मार्केट से जो एफ आईज हैं वो अपनी इन्वेस्टमेंट मतलब सेल कर रहे हैं। और जब सेल करेंगे तो जाहिर सी बात है वो हर इकोनॉमिक को इफेक्ट करता है, चाहे अपने इंडिया की हो चाहे किसी दूसरी कंट्री की हो, और इसी वजह से मार्केट में भी इसका असर हमको देखने को मिलता है। तो यही सबसे मेन रीजन है दोस्तों जो मेटल स्टॉक को या कह लीजिए किसी भी जिसमें डिलीवरी का काम होता है, हर वो एक सेक्टर को ये मार्केट इफेक्ट कर रहा है क्रूड ऑयल जो है उसकी वजह से। तो ग्लोबल ग्लू जब नेगेटिव रहेंगे तो जाहिर सी बात है अपनी इंडियन मार्केट पे भी इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो इस हिसाब से इसकी कंडीशन चल रही है। इसी वजह से दोस्तों चाहे किसी भी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया हो, चाहे वेदांता हो, गेल हो, N H, N L C India हो, सभी में आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। बात करें इसके चार्ट पे दोस्तों, तो चार्ट पे हमको देखने को मिलता है जो शेयर को सपोर्ट मिल रहा है वो मिल रहा है नाइन्टी थ्री रुपीज पे। खरीदने के लिए ऑलरेडी इतना डिप में मिल रहा है तो आप किसी भी रेंज में जा सकते हैं, करंट प्राइस पे भी बाई कर सकते हैं, और डिप मिलती है तो और डिप में बाई करने के लिए जा सकते हैं। फिलहाल जो रेंज है दोस्तों यहाँ पे जो पहले से बाई कर रखे हैं वो क्या करें, सबसे बड़ा डाउट उनके मन में ये रहता है कि सर हम क्या करें। बाकी नए लोगों के लिए तो आपने बता दिया कि नए लोग बाई कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जिन लोगों ने ऊपर पे बाई कर रखा है 136 पे या जिनका उससे 160 के ऊपर है, वो सभी लोगों को यही कॉल रहेगी कि होल्ड करिए, एवरेज कर सकते हैं। अगर आप इसमें अपनी क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं तो वो बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी अपने 52 वीक लो पे दिखता है। और ये दोस्तों मार्केट है और मार्केट में हमेशा एक चीज़ देखने को मिली है, हम लोग इतने सालों से देखते हुए आ रहे हैं कि हमेशा मार्केट ऊपर ही जाती है, वरना कोई निवेश नहीं करता 30 सालों से। तो वो एक चीज़ रहता है कि कितना भी डाउन आए स्लोली स्टेडली ग्रोथ होनी है, क्योंकि इंडिया भी डेवलप कर रहा है, मार्केट इकोनॉमिक हर चीज़ टाइम के अनुसार भले ही उसकी स्पीड स्लो हो जाए पर अल्टीमेटली ग्रोथ होनी है। तो ये सारी कंपनियां भी ऊपर जरूर जाएंगी। तो फिलहाल इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो इसमें पहले बने हुए हैं या जो पर्टिकुलरली जो अच्छे फंडामेंटल्स हैं जिन कंपनियों के जिसमें बने हुए हैं वो अच्छा खासा इसमें बन के चल सकते हैं। देखिए इतनी शानदार कंपनी है दोस्तों, 40% से ज़्यादा इसका प्रॉफिट का मार्जिन बनता है, तो बहुत बड़ी बात होती है ये।
आप लोग समझिए कि एक जो सामान कंपनी बेच रही है, सौ रुपए का बेच रही है, तो उसको लागत, लागत जो है बनाने में लागत जो है वो बस साठ रुपए की आ रही है। तो इस हिसाब की जो कंपनियां हैं, जाहिर सी बात है वो अच्छा ग्रोथ करने वाली हैं। इस चीज को ध्यान में रखते हुए इन शेयरों में बने रहिए और हमेशा अपने अपने मुराल को डाउन मत करिए, बने रहिए। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।